आज मैं आपके एंथुरियम प्लांट के लिए एक ऐसा लिक्विड फर्टिलाइज़र लेकर आई हूँ, जिसको यूज करने के बाद आपका एंथुरियम प्लांट की ग्रोथ तेज़ी से होगी, पत्ते चमकदार होंगे और बड़े साइज के होंगे। साथ ही फूलों की संख्या में बढ़ोतरी होगी और साइज में भी वृद्धि होगी। मज़े की बात यह है फ्रेंड्स कि यह फर्टिलाइज़र फ्री ऑफ कॉस्ट है और फुली ऑर्गेनिक है। इसमें अच्छी मात्रा में एनपीके है, साथ में कैल्शियम पूरे भर के है और साथ ही साथ अदर माइक्रोन्यूट्रिएंट्स भी है, जो कि हमारे प्लांट को फ्लावरिंग के लिए बूस्ट करता है और हेल्दी ग्रोथ के लिए प्रमोट करता है। तो चलिए फ्रेंड्स, अब बात करते हैं कि इतना यूजफुल फर्टिलाइज़र बनाना कैसे है। लेकिन उससे पहले थोड़ी सी बेसिक जानकारी एंथुरियम प्लांट के बारे में जान लेते हैं फ्रेंड्स। नमस्कार, मैं ज्योत्सना स्वागत करती हूँ आप सभी का दोस्तों आपके अपने चैनल Bindaas Planting में। दोस्तों आज मैं फिर से हाजिर हूँ आपके लिए ब्यूटीफुल एंथुरियम प्लांट लेकर। अक्सर लोग पूछते हैं कि घरों के अंदर खिलने वाले बेस्ट फ्लावरिंग प्लांट बताइए जो पूरे साल खिलता रहे। तो एंथुरियम प्लांट एक बेस्ट प्लांट है दोस्तों, जिसे आप इंडोर ग्रो करके पूरे साल फ्लावरिंग पा सकते हैं। एंथुरियम प्लांट एक ब्यूटीफुल ग्लॉसी फोलियस और ब्राइट हार्ट शेप फ्लावर के साथ बहुत सारे रंगों में मिलता है। इसके फूल लॉन्ग लास्टिंग होते हैं फ्रेंड्स, एक बार खिल जाए तो महीनों तक खिला रहता है। अब बात करें इसकी सनलाइट रिक्वायरमेंट की, तो एंथुरियम प्लांट को ढेर सारा ब्राइट सनलाइट पसंद है, लेकिन डायरेक्ट सनलाइट इसके पत्तों को जला देती है, बर्न कर देती है, इसलिए ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स, डायरेक्ट सनलाइट में बिल्कुल नहीं रखना है। अब बात करें इसकी वाटर रिक्वायरमेंट की, तो इसके पत्तों पर पानी का स्प्रे डेली पसंद है, लेकिन इसकी सॉइल मीडिया में पानी खड़ा नहीं होना चाहिए फ्रेंड्स। इसके बेस्ट पॉटिंग मिक्स पर मैं जल्दी ही वीडियो लाने वाली हूँ फ्रेंड्स। हमारे जिन व्यूवर्स को डिटेल में जानकारी चाहिए तो वे ज़रूर कमेंट करें, और पहली बार हमारे चैनल पे विजिट किया है तो हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करें फ्रेंड्स, और जो बेल वाली बटन होती है उसको ज़रूर प्रेस करें ताकि आने वाले वीडियो का अपडेट आपको सबसे पहले मिल सके। तो चलिए फ्रेंड्स, अब बात करते हैं एंथुरियम प्लांट के उस मैजिकल फर्टिलाइज़र के बारे में जिस पर यह पूरी वीडियो होने वाली है। तो आज की इस वीडियो में मैं फर्टिलाइज़र तो बनाना बताऊंगी फ्रेंड्स, साथ ही साथ मैं तीन तरीके बताऊंगी जिससे यूज़ करके आप इस प्लांट को ढेर सारा हेल्दी फ्लावर पा सकते हैं और ग्रोथ हेल्दी पा सकते हैं।
तो आप देख रहे हैं फ्रेंड्स, ये है चावल, और चावल का ये पानी इस तरह डेली धो के हम सबके घरों में बनता ही है चावल, और धो के हम फेंक देते हैं वेस्टेज समझ के। लेकिन ये एंथुरियम प्लांट के लिए बहुत ही ज़्यादा पावरफुल फर्टिलाइज़र है दोस्तों, जिससे कि आपका फ्लावरिंग भी आएगा और इसके रूट भी बहुत अच्छे से डेवलप होंगे और ओवरऑल आपका जो प्लांट है काफ़ी हेल्दी ग्रोथ करेगा, और हेल्दी प्लांट आपका रहेगा तो ऑफकोर्स फ्लावर भी बहुत ज़्यादा भर भर के करेगा। तो इसको यूज कैसे करना है दोस्तों, चलिए मैं बताती हूँ। सबसे पहले इस तरह वाटर जो निकलता है, पानी निकलता है, इसको आपको छान लेना है किसी भी छन्नी से जो थोड़ा पतला हो। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरह मैं इसको छान ले रही हूँ।
और आपको भी इस तरह छान लेना है। दूसरा जो मैंने लिया है फ्रेंड्स, वो है एक शेल। एक शेल को इस तरह एकदम सुखा के, अच्छे से धो के सुखा के और इस तरह क्रश कर लेना है, पीस लेना है। और इसको एक चम्मच अंदाज से आपको डाल देना है ये राइस के पानी में, राइस वाटर में। इस तरह आपको डाल के और अच्छे से हिला देना है और एक घंटे के लिए आप इसको छोड़ दें। एक घंटे के बाद फ्रेंड्स इस तरह आपको फिर से दोबारा अच्छे से हिला लेना है और इसमें आपको दूसरे बर्तन में, दूसरे जो भी आपके पास कंटेनर है उसमें ऐसे छान लेना है। और छानने के बाद फ्रेंड्स ये जितना आपका पानी निकला है उससे डबल आपको नॉर्मल सादा पानी मिला लेना है। इस छने हुए पानी को फ्रेंड्स इस तरह आपको स्प्रे बॉटल में डाल देना है। अगर थोड़ा बहुत और बाकी हो तो फिर से आप दोबारा छान सकते हैं, ताकि ज़रा सा भी इसमें किसी भी तरह का मोटा पार्ट नहीं रहे, कोई भी पार्टिकल्स, ताकि हमारा जो स्प्रे बॉटल है उसमें फंसे नहीं। तो इस तरह मैंने डाल दिया है और अब मैं इसमें सादा पानी डालूँगी। तो एक पार्ट वो लेना है और आपको दो पार्ट नॉर्मल पानी लेना है। इस तरह सादा पानी जो टैप वाटर होता है वही आपको लेना है फ्रेंड्स। इस तरह मैंने मिला लिया है। अब ये दूसरा जो है, जो मैंने थोड़ा सा बचाया था, जैसा कि आप देख पा रहे हैं, ये देखिए इस तरह, ये देख रहे हैं, ये एंथुरियम प्लांट के लिए बहुत ही ज़्यादा पावरफुल फर्टिलाइज़र है दोस्तों। और ये हम अक्सर घरों में फेंक देते हैं यूँ ही, और बाज़ार से महंगे महंगे फर्टिलाइज़र के चक्कर में ढेर सारा हम खर्चा कर देते हैं। तो बिना खर्च का फ्री का फर्टिलाइज़र है दोस्तों, इसको आप यूज कर सकते हैं पंद्रह दिन में एक बार, जो बहुत अच्छा इसका रिजल्ट मिलेगा। और इसको आपको कुछ नहीं करना है, सिंपली जितना ये पानी है उतना ही आपको और सादा पानी मिला लेना है इस तरह डबल। और इसको सब एंथुरियम प्लांट में जो भी आपके पास है उसमें आपको डाल देना है, इसके जड़ों के नीचे किनारे किनारे सब तरफ डाल दीजिएगा। और जिस तरह का प्लांट है उस हिसाब से आप 100 एम एल से लेके डाल सकते हैं, 50 एम एल डाल सकते हैं। जैसे कि ये देखिए मेरा ये चार इंच का पॉट है, इसमें मैं थोड़ा सा 50 एम एल के हिसाब से डाल दूँगी। और जो थोड़ा बड़ा पॉट है और घना है, थोड़ा ज़्यादा इसका प्लांट भी बड़ा है, इसमें मैं 100 एम एल डाल दूँगी। इस तरह अंदाज से आप डाल सकते हैं, या फिर आपके पास मेज़रमेंट है तो उससे भी नाप के डाल सकते हैं। मैं तो यूँ ही डाल देती हूँ क्योंकि मुझे अंदाज़ हो गया है दोस्तों, मैं अक्सर इस तरह का फर्टिलाइज़र यूज़ करती हूँ। और आप देख पा रहे हैं इसका रिजल्ट कितना अच्छा आया है। आप एक बार इसको यूज कीजिए, फिर आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि किस तरह का रिजल्ट आपको मिला। तो अब चलिए फ्रेंड्स, मैं दूसरा तरीका बताती हूँ इस फर्टिलाइज़र को यूज़ करने का।
दूसरे तरीके में फ्रेंड्स इस तरह फिर से आपको छान लेना है। राइस वाटर और एक्सेल पाउडर जो हमने मिलाया था उसको छान लेना है इस तरह। ये देखिए इस तरह एकदम कोई भी पार्टिकल इसमें नहीं है, अच्छे से क्लीन छान लिया है। उसके बाद सिंपली इस तरह कॉटन का कपड़ा लेना है जो कि सॉफ्ट हो, हार्ड नहीं होना चाहिए। और इसको आपको पानी में इस तरह जो हमने राइस वाटर और एक्सेल का पानी लिया है इसको डिप कर लेना है और हल्के हाथों से इस तरह निचोड़ लेना है। और उसके बाद आप इसके जो पत्ते हैं उसको सब तरफ से ऊपर से भी और इसके नीचे से भी वाइप कर दीजिए फ्रेंड्स, इस तरह पोंछ दीजिए। लीफ वाइप करने से फ़ायदा ये होगा फ्रेंड्स कि हमारा जो प्लांट का फोटोसिंथेसिस है फ्रेंड्स वो बहुत अच्छे से होगा और प्लांट हमारा बहुत हेल्दी ग्रो होगा और इससे जो फर्टिलाइज़र ये डायरेक्ट लीफ के द्वारा भी ले पाएगा, क्योंकि जड़ों से लीफ तक आते आते समय लगता है दोस्तों, और ये तुरंत से सक करेगा लीफ के द्वारा। और दूसरा फ़ायदा लीफ वाइप करने का ये भी होगा फ्रेंड्स कि जो भी थोड़े बहुत जाले लग जाते हैं या किसी भी तरह का पेस्ट का कुछ अटैक है तो आपको क्लीन दिखेगा। और आपको दोनों तरफ से पोंछना है फ्रेंड्स, ऐसा नहीं कि एक तरफ कर दिए और दूसरे तरफ छोड़ दिए, ऐसा नहीं, दोनों तरफ से आपको क्लीन कर लेना है। तो मैं सारे को क्लीन कर ले रही हूँ फ्रेंड्स, फिर मैं आपको बताती हूँ अपना तीसरा तरीका फर्टिलाइज़र ऐड करने का। तो इस तरह फ्रेंड्स मैंने सारे लीफ को पोंछ लिया है, वाइप कर लिया है और इसको भी आपको हल्के हाथों से इस तरह वाइप कर लेना है ताकि इसका जो भी डस्ट हो वो निकल जाए और आपका फ्लावरिंग बहुत अच्छा खूबसूरत दिखने लगे। डस्ट होता है हमारे प्लांट्स पे तो उसकी खूबसूरती डल हो जाती है फ्रेंड्स, इसीलिए बीच-बीच में आपको पंद्रह दिन में एक बार इस तरह वाइप करना है सादे पानी के द्वारा या नॉर्मल इस तरह जैसे मैंने बताया फर्टिलाइज़र ऐड करके, दोनों ही अच्छा होता है। तीसरे तरीके में फ्रेंड्स इस तरह स्प्रे बॉटल से आपको सारे लीफ पे पानी को डालना है, इसके स्टेम पे भी पानी पड़ना चाहिए। इस तरह आप इस पे स्प्रे कीजिएगा कि सारे स्टेम पे भी इसका पानी पड़े। पर ध्यान रखना है फ्रेंड्स कि जो इसका फ्लावर है उस पर नहीं पड़ना चाहिए, इस तरह आपको डालना है। ये देखिए फ्रेंड्स मैंने पूरे पत्तों पे अच्छे से स्प्रे कर दिया है और इसका रिजल्ट बहुत ही अच्छा मिलता है फ्रेंड्स। आप एक बार यूज कीजिए और फिर देखिएगा कि ये मैजिकल फर्टिलाइज़र किस तरह मैजिक का काम करता है। तो इस तरह फर्टिलाइज़र ऐड कीजिए फ्रेंड्स अपने एंथुरियम प्लांट में। आपका एंथुरियम का प्लांट बहुत ही ज़्यादा लश ग्रीन हेल्दी ग्रो करेगा और फ्लावरिंग भी भर भर के करेगा। और ये इंडोर चलने वाला बहुत ही खूबसूरत प्लांट है दोस्तों, जैसा कि मैंने पहले भी बताया। तो आप इससे बहुत अच्छे से आप लिविंग रूम में सजा सकते हैं, बहुत खूबसूरत लगता है। तो आज के लिए इतनी ही जानकारी थी, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ नए प्लांट के साथ, कुछ नई जानकारी के साथ। तब तक आप भी अपने गार्डन को, अपने घरों को एंथुरियम प्लांट से सजाइए और खूबसूरत बनाइए। और पसंद आए तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा फ्रेंड्स, अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिएगा ताकि वे भी अपने गार्डन में, अपने घरों में एंथुरियम का प्लांट लगा सकें और हमारी तरह इस तरह भर भर के फ्लावरिंग पा सकें। तो फिर मिलते हैं फ्रेंड्स, नमस्कार।